नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे खास बुलेटिन Today Top News में। इस खास न्यूज बुलेटिन में आपको मिलेगी एक क्लिक में दिन की सभी बड़ी खबरें। आज की बड़ी खबरों में हम आपको बताएंगे कि कानपुर के इत्र व्यापारी के घर छापे में मिला कुबेर का खजाना। खजाने की तलाश में सो नहीं रहे हैं अफसर, साठ घंटे में आंख झपकाना हुआ मुश्किल। साथ ही हम आपको बताएंगे कि नए साल से पहले जरूर निपटा ले ये काम, वरना हो सकते हैं परेशान। हम आपको बताएंगे कि काशी विश्वनाथ मंदिर के अर्चक ने पीएम मोदी को पूजा करवाकर कर दिया इतना बड़ा पाप। मंदिर प्रशासन की ओर से की जा रही है मामले की पूरी जांच। और नए साल में पंद्रह से अठारह साल के बच्चों को मिलने जा रहा है वैक्सीन का तोहफा। जानिए बच्चों को कौन सी वैक्सीन लगने वाली है और कहां और कैसे लगवा पाएंगे। और हम आपको बताएंगे कि भारत में अरबपतियों की संख्या बढ़कर एक सौ छब्बीस हुई, रिलायंस इंडस्ट्री के मुकेश अंबानी शीर्ष पर। इसी तरह आपको आज की हर बड़ी खबर से अपडेट करेंगे, लेकिन उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। आइए रुक करते हैं पहली बड़ी खबर की ओर। कानपुर के इत्र व्यापारी के घर छापे में मिला कुबेर का खजाना। खजाने की तलाश में सो नहीं रहे हैं अफसर, साठ घंटे में आंख झपकाना हुआ मुश्किल। उत्तर प्रदेश में इन दिनों कानपुर के इत्र कारोबारी पीयूष जैन के ठिकानों पर आयकर विभाग के छापे की खबर लगातार सुर्खियों में है। जैन के कन्नौज स्थित घर पर जी एस टी इंटेलिजेंसी, केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड और आयकर विभाग के संयुक्त छापे में करीब एक सौ दस करोड़ रुपए नकद और दो सौ पचास किलो चांदी, इतना ही नहीं पच्चीस किलो सोना भी मिला है। इस तरह दो सौ इक्यानवे करोड़ की संपत्ति बरामद की गई है। जांच अधिकारियों ने इस संयुक्त रेड को ऑपरेशन बिग बाजार का नाम दिया है। सूत्रों ने बताया है कि रेड में सबसे बड़ी रकम पीयूष जैन के बेडरूम की दीवार के अंदर से मिली है। यहाँ दीवारों को तोड़ने के लिए करीब दस मजदूरों को लगाया गया। खुशबू के शहर में खजाने की तलाश में आई जी एस टी की विजिलेंस टीम पिछले साठ घंटे से लगातार सर्च ऑपरेशन चला रही है। इस दौरान टीम के अफसरों को नींद लेना भी मुश्किल हो रहा है। पहले दिन तो सिर्फ बारह अफसर ही टीम में शामिल थे, अब हर रोज इसकी संख्या बढ़ रही है। चलिए बढ़ते हैं दूसरी बड़ी खबर की ओर। नए साल से पहले जरूर निपटा लें ये पांच काम। नया साल आने में अब थोड़ा ही वक्त बचा है। कुछ काम ऐसे हैं जिन्हें दो हज़ार बाईस से पहले निपटाना जरूरी है। तीस दिसंबर से पहले अगर आप इन्हें नहीं कर पाते तो आपके लिए दिक्कत हो सकती है। आइए जानते हैं कि वो जरूरी पांच काम कौन से हैं जो इकतीस दिसंबर से पहले आपको निपटा लेने चाहिए। पहला काम, आपने अगर अपना इनकम टैक्स रिटर्न भरा नहीं है तो फटाफट ये काम निपटा लें। दरअसल वित्त वर्ष दो हजार बीस इक्कीस के लिए इसे इकतीस दिसंबर तक फाइल किया जा सकता है। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आपको आगे पेनल्टी भरनी पड़ सकती है। दूसरा बड़ा काम, डीमैट खाते की के वाई सी। सभी डीमैट खातों की के वाई सी यानी नो your customer कराना इकतीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस तक जरूरी है, नहीं तो आपका डीमैट खाता निष्क्रिय कर दिया जाएगा। तीसरा बड़ा काम, कम ब्याज पर होम लोन आवेदन। बैंक ऑफ बड़ौदा ने लगभग तीन महीने पहले ही होम लोन की ब्याज दरें घटा दी थी। बैंक छह दशमलव पचास फीसदी ब्याज पर कर्ज दे रहा है, जो सिर्फ इकतीस दिसंबर दो हजार इक्कीस तक ही मिलेगा। चौथा बड़ा काम, पी एफ खाते से नॉमिनी एड। प्रोविडेंट फंड खाते में नॉमिनी जोड़ना भी जरूरी हो गया है।
इसके लिए ई पी एफ ओ ने अपने सभी खाताधारकों को इकतीस दिसंबर की समय सीमा दी है। अगर आप यह काम समय रहते नहीं निपटाएंगे तो आपके पी एफ खातों से संबंधित कई कामों में अड़ंगा लग सकता है। पांचवा बड़ा काम, ऑडिट रिपोर्ट फाइलिंग। अगर आप अपने काम धंधे से दस करोड़ से ज्यादा सालाना कमाई करते हैं तब आपको I T R के साथ एक ऑडिट रिपोर्ट भी फाइल करनी होगी। यह पचास लाख रुपए से अधिक के आयकर पर प्रोफेशनल्स को भरनी होती है, जिसकी इस साल आखिरी तारीख इकतीस दिसंबर है। आइए देखते हैं तीसरी बड़ी खबर क्या है। काशी विश्वनाथ मंदिर के अर्चक ने पीएम मोदी को पूजा करवाकर कर दिया इतना बड़ा पाप। मंदिर प्रशासन की ओर से की जा रही है मामले की पूरी जांच। सनातन धर्म की मान्यता के अनुसार किसी के गुजर जाने के बाद संबंधित परिवार और पूरे खानदान पर दस दिनों के लिए सूतक लग जाता है। इस दौरान देवालयों में जाना तो दूर, पूजन तक नहीं किया जाता। लेकिन इस बात को द्वादश ज्योतिर्लिंगों में प्रमुख श्री काशी विश्वनाथ मंदिर के अर्चक इससे इत्तेफाक नहीं रखते। श्री काशी विश्वनाथ मंदिर पूर्व सदस्य प्रदीप कुमार बजाज के मुताबिक मंदिर के अर्चक श्रीकांत मिश्र ने जिस वक्त पूजन करवाया, श्रीकांत मिश्र उस समय तक सूतक काल में थे, क्योंकि उनके सगे भतीजे का मध्य प्रदेश में देहावसान पाँच दिसंबर को हो गया था। छह दिसंबर को दाह संस्कार हुआ था। चूंकि दस दिन का सूतक दाह संस्कार से लगता है, इसलिए छह दिसंबर से दस दिन तक का सूतक श्रीकांत मिश्र पर लगा हुआ था। लेकिन तेरह दिसंबर को उन्होंने पीएम मोदी से विश्वनाथ मंदिर के गर्भगृह में पूजा करवाई। इस मामले को लेकर मंदिर से जुड़े लोगों की आपत्ति के बाद जांच शुरू हो गई है। कार्रवाई की भी बात की जा रही है। चलिए बढ़ते हैं चौथी बड़ी खबर की ओर। नए साल में पंद्रह से अठारह साल के बच्चों को मिलने जा रही है वैक्सीन का तोहफा। जानिए बच्चों को कौन सी वैक्सीन लगने वाली है और वह कैसे और कहां से लगवाएं। नए साल में पंद्रह से अठारह साल के बच्चों को मिलने जा रहा है वैक्सीन का तोहफा। जानिए बच्चों को कौन सी वैक्सीन लगने वाली है, कहां से और कैसे लगवा पाएंगे। साल दो हज़ार बाईस में देश में बढ़ रहे कोरोना वायरस के नए ओमिक्रॉन वेरिएंट के खतरे के बीच एक खुश खबर आई है। देश में पंद्रह से अठारह साल के बच्चों का वैक्सीनेशन शुरू होने जा रहा है। पंद्रह साल से ऊपर के बच्चों का वैक्सीनेशन तीन जनवरी से शुरू होगा। बच्चों के लिए भारत बायोटेक का कोवैक्सीन और जाइडस कैडिला की जायकोव डी को मंजूरी मिल चुकी है। ड्रग्स कंट्रोलर ने भारत की बायोटेक कोवैक्सीन को बारह से अठारह साल की उम्र के बच्चों पर इमरजेंसी इस्तेमाल की मंजूरी भले ही दे दी है, लेकिन सरकार ने अभी तक पंद्रह से अठारह साल के बच्चों का वैक्सीनेशन ही शुरू करने का फैसला लिया है। आइए जान लेते हैं पांचवी बड़ी खबर। भारत में अरबपतियों की संख्या बढ़कर एक सौ छब्बीस हुई। रिलायंस इंडस्ट्रीज के मुकेश अंबानी अभी भी शीर्ष पर। दो हज़ार बाईस का आगाज होने में अब कुछ ही दिन शेष हैं। एक नए साल को लेकर लोगों में नई नई योजनाएं बनाना शुरू कर दिया। इस बीच बीते साल की बात करें तो एक रिपोर्ट के मुताबिक देश के अरबपतियों की संख्या बढ़कर एक सौ छब्बीस हो गई है। आंकड़ों पर नजर डालें तो रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड के चेयरमैन एक बार फिर अरबपतियों की लिस्ट में पहले पायदान पर काबिज है। रिपोर्ट के अनुसार सूची में शामिल एक सौ छब्बीस अरबपतियों की समेकित संपत्ति वित्त वर्ष दो हज़ार बाईस में देश के अनुमानित सकल घरेलू उत्पाद के करीब पच्चीस फीसदी के बराबर है। पिछले साल अरबपतियों की संपत्ति और जी डी पी का अनुपात अठारह दशमलव छह फीसदी था। तो ये थी आज के दिन की बड़ी खबरें। आपकी इन खबरों पर क्या प्रतिक्रिया है, अपनी राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं। और हाँ, ऐसी और खबरें पाते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि आपको हर रोज मिल सके एक क्लिक में दिन की सभी बड़ी खबरें।